जहां एक तरफ Jammu Kashmir के कश्मीर के इलाके को खूबसूरती से जितने भी लोग, जितने भी हजरात व्लॉगर हों या कोई भी हजरात हों, वो तारीफ़ें कर कर के थकते नहीं हैं। लेकिन जम्मू के इलाकों में भी अगर देखा जाए तो बहुत खूबसूरत जगहें हैं जिनको ढूंढने के लिए नज़रें चाहिए और जिनको ढूंढने के लिए आप में क्षमता होनी चाहिए। मैं आज एक बहुत ही खूबसूरत रामसर के साथ खड़ा हूँ। आप मेरे पीछे देख सकते हैं एक तालाब है, बेशक ये गंदा है अभी, लेकिन आप सोच सकते हैं कि ये तालाब 1912 में बना है और 1912 से पहले भी यहाँ पे छोटा सा तालाब हो हो सकता है, लेकिन उसके बाद जब इस तालाब को बनाया गया, आप देख सकते हैं कि उस वक़्त की कंस्ट्रक्शन कितनी मजबूत है कि 1912 से लेके आज 2024 है, 2024 में भी आज इस पूरे साइड को अगर आप देखें तो दिल करता है कि पूरा दिन यहाँ पे बिताऊं। हम Straight Line के माध्यम से आज आपको सुचेतगढ़ के बिल्कुल साथ में, जब आप जो है नगरोटा के टनल्स को क्रॉस करने की, जब आप श्रीनगर या डोडा से या किश्तवाड़ से आते हैं और नगरोटा के टनल के बिल्कुल पास में ही ये जगह है। आप बिल्कुल अगर राइट साइड देखेंगे तो आपको एक खूबसूरत सा एक टैंक दिखेगा जो कि इस परिभाषा में लिखा हुआ है, यहाँ पे जो स्टोन लगाया गया है, लेकिन हमारी परिभाषा में एक तालाब है ये, और इस तालाब को बहुत अच्छे तरीके से मैनेज किया है। जबकि इस तालाब के बारे में जो यहाँ पे लिखा हुआ है तो उन्होंने यही कहा हुआ है कि ये एक विलेज उस वक़्त के गाँव का जो नाम था जनखा था, जो कि ये कंस्ट्रक्ट किया गया है रानी पठानी जी ने, जो कि रानी थी श्री राजा राम सिंह साहिब बहादुर के, जो कि रामनगर के राजा हुआ करते थे। उन्होंने जो है 1912 एडी में जो है ये यहाँ पे जो है ये बाज़ाब्ता अप्रैल के महीने में, जिस महीने में आज हम यहाँ हैं, इसी महीने में इस तालाब को बनाया। और उसके बाद इस तालाब की मेंटेनेंस नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं कि इस तालाब का खूबसूरत मंज़र, इस तालाब का खूबसूरत मंज़र आप देख सकते हैं किस तरीके से बैठने के लिए जगहें बनाई गई हैं। और बैठने के बाद अगर आप इस पत्थर को भी देखें, इस पत्थर के पत्थर की मजबूती को आप देखें कि 1912 के बाद भी इस पत्थर की मजबूती इतनी है कि ये अभी तक टूटा नहीं। दूसरी तरफ से आप टूरिज़्म विभाग के अगर पार्क में जाएंगे या टूरिज़्म विभाग के अगर आप झीलों के आसपास घूमेंगे, आपको टूटी फूटी चीज़ें जो हैं एक दो या तीन साल में दिखेंगी। जैसे हरि सिंह पार्क में भी अगर आप जाएंगे दीवार टूटी हुई है, या किसी भी पार्क में जाएंगे आपको डैमेज कंडीशन मिलेगी। लेकिन आप इस जगह भी देखें कितनी शांत और कितनी खूबसूरत है। चारों तरफ जो है पेड़ लगे हुए हैं, बंदर भी होते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा। लोग जब भी हाईवे से गुज़रते हैं तो यहाँ पे बाज़ाब्ता जो है बंदरों को खाना वगैरह देते हैं। और इस पूरी साइट को जब हमने देखा तो हमने सोचा क्यों नहीं क्यों नहीं यहाँ पे खूबसूरत इस पानी को साफ़ किया जाए, इसमें गंद निकाली जाए। जिस तरीके से बहुत सारी संस्थाएं जो है स्वच्छ भारत अभियान के बारे में जो है तवी को बचाने निकली हैं, तो इन साइट्स को बचाने में क्या दिक्कत है? क्योंकि तालाब का जो वर्चस्व है वो वर्चस्व कहीं ना कहीं हमारी संस्कृति के साथ जुड़ा हुआ है। और संस्कृति में भी हमने ये चीज़ देखी है कि जितने भी राजा महाराजा हों वो इन तालाबों से बहुत मोहब्बत किया करते थे। और इन तालाबों के किनारे हमेशा एक बरगद का पेड़ हुआ करता था। उस बरगद के पेड़ के आसपास में गाँव के लोग आते थे, जुड़ते थे, शाम को बातें किया करते थे और उसके बाद वक्त बीतता था। तो इन तालाबों के इर्द गिर्द भी तारीख़ के बहुत सारे बड़े बड़े फ़ैसले हुए हैं, तारीख़ की बहुत बड़ी बड़ी घटनाएं हुई हैं और इन तालाबों को आज Jammu Kashmir में कहीं ना कहीं जो है ख़त्म किया जा रहा है। और आप तालाब जो हैं, आप भी देख रहे होंगे कि दिन ब दिन जो है तालाबों की संख्या भी कम हो रही है और तालाब जो है ख़त्म हो रही है। लेकिन इस खूबसूरत तालाब के पास हम बैठे हैं, हम सिर्फ आपको ये बताना चाहते हैं कि राजा महाराजा के दौर में जो काम हुए हैं, जो किले बने हैं, जो चीज़ें बनी हैं, वो आज तक जो है उसी तरीके से ज़िंदा हैं। आज भी वो चिल्ला चिल्ला के कह रही हैं कि उस दौर में सब कुछ था लेकिन बेईमानी नहीं थी। उस दौर में सब कुछ था लेकिन काम सही होता था। उस दौर में सब कुछ था लेकिन लोग जब मेहनत करते थे वो मोहब्बत से मेहनत करते थे, वो मोहब्बत से मशक्क़त करते थे और उसी मोहब्बत की वजह से वो जगहें आज तक ज़िंदा हैं। अगर आप इन पत्थरों को भी देखें, आज अगर इनको उठाना हो और यहाँ तक पहुँचाना हो, जो यहाँ लगे हुए हैं, इनको पहुँचाने के लिए जो बड़ी बड़ी मशीनों का इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन आप देख सकते हैं कि इन पत्थरों को यहाँ लाने के लिए उस वक्त 1912 में किस तरीके से, जब ना तो यहाँ पे रोड थी और ना ही यहाँ पे जो है इतने ख़तरनाक किस्म के औज़ार थे, लोग जो है अपनी पीठ पे लाद के जो है इन सब चीज़ों को यहाँ लाते थे। आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे अगर आप इसकी नक्शो निगारी भी देखें, किस तरीके से जो है इन पत्थरों को काटा गया है, इन पत्थरों को बनाया गया है और उसके बाद जो है ये खूबसूरत दृश्य जो है आपको हम आज दिखा रहे हैं। आप सब लोग यहाँ से गुजरते होंगे और सोचते होंगे कि इस वीरान जगह को आबाद क्यों नहीं किया गया। हम भी उम्मीद यही रखेंगे कि जल्द से जल्द ये जगह आबाद हो, इस जगह में भी लोग आएँ, लोग बैठें, लोग बातचीत करें और गंद ना डालें। क्योंकि आ, हमने भी देखा यहाँ पे जितना भी प्लास्टिक डला हुआ, जितना भी गंद डला हुआ, लोगों के ही ज़रिए जो हाईवे से वो डालते हैं वही यहाँ नीचे आता है। तो इसलिए कहीं ना कहीं आप सबसे निवेदन है कि जितनी संस्थाएं हैं आप आएँ कभी यहाँ यहाँ का भी नज़ारा करें और इस पूरे तालाब को साफ़ करें। और ये हमारी संस्कृति है, यही हमारा वर्चस्व है और यही बताता है कि जम्मू के डोगरे कितने रिच थे कल्चर में, लेकिन अपनी ही सभ्यता, अपनी ही कल्चर को भूलने के बाद कहीं ना कहीं इन तालाबों को ख़त्म करने के बाद आने वाले वक्त में डोगरा की जो पहचान है वही ख़त्म हो जाएगी। इसलिए जुड़ते हैं Straight Line के साथ, देखते रहें Straight Line.